जय श्री राम मित्रों, आज हम बहुत ही बड़े सवाल जो कि हर दूसरे व्यक्ति के द्वारा पूछा जाता है के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, यह सवाल है कर्म बड़ा या भाग्य। बहुत से ऐसे महान ज्ञानी संतों ने कर्म तथा भाग्य की व्याख्या की है। कर्म की व्याख्या करते हुए तुलसीदास जी ने लिखा है, कर्म प्रधान विश्व करी राखा, अर्थात यह विश्व कर्म प्रधान है, यहाँ पर कर्म का अधिक महत्व है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी श्री राम के भक्त हैं और उन्हें मानते हैं तो कमेंट में जय श्री राम अवश्य लिखें। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कर्म की महिमा बताते हुए कहा है कि जो व्यक्ति कर्म करता है वह मुझे प्रिय है, किंतु कुछ संतजनों जैसे कबीरदास जी आदि जो भाग्य में विश्वास रखते हैं, उनका कहना है जो भाग्य में लिखा है उससे अधिक किसी को नहीं मिलता। या हम कुछ लोगों को ऐसे कहता हुआ सुन सकते हैं, जो भाग्य में लिखा है उसे हम बदल नहीं सकते, तो फिर कर्म क्यों करें। तो आइए जानते हैं कर्म बड़ा है या भाग्य। इसमें सबसे पहले हम जानते हैं कर्म और भाग्य में कौन बड़ा है। यह जानने से पहले हमें यह जानना होगा कि आखिर भाग्य क्या है, भाग्य निर्माण कैसे होता है। दोस्तों, Hindu धर्म पुनर्जन्म में विश्वास रखता है। Hindu धर्म के हिसाब से आत्मा एक शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर को धारण करती है। इसका उल्लेख भगवत गीता में भी मिलता है। व्यक्ति के द्वारा इस जन्म में संचित कर्म ही अगले जन्म के लिए भाग्य का कार्य करते हैं। संचित कर्म अच्छे हो या बुरे, किसी भी प्रकार के हो सकते हैं। आइए अब इसमें एक उदाहरण से समझते हैं। आप इस जन्म में जैसे कार्य करते हैं, अर्थात जैसे दान पुण्य, दूसरों की मदद करना आदि जैसे अच्छे कार्य करते हैं, तो यही कर्म जब आप जीवित हैं तब तक तो आपकी सहायता करेंगे, और जो बचे हुए कर्म यदि आप मृत्यु को प्राप्त होकर अगले जन्म को प्राप्त करते हैं तो जो कर्म का फल आपको इस जन्म में नहीं मिल पाया वह कर्मों का फल या संचय कर्म आपके अगले जन्म के लिए भाग्य का कार्य करते हैं। यदि आपके संचित कर्म अच्छे थे तो आपका भाग्य भी अच्छा ही होगा, और यदि आपके संचित कर्म बुरे थे तो आपका भाग्य भी बुरा ही होता है। अब हम जानते हैं कि कर्म क्या है। व्यक्ति की हर एक गतिविधि कर्म कहलाती है। जैसे व्यक्ति का सोचना, खाना, कार्य करना, किसी के लिए अच्छा करना या बुरा करना आदि को कर्म कहा जाता है। भगवत गीता के अनुसार कर्म बड़ा है या भाग्य, इसे समझने के लिए सबसे पहले हम आपको एक कहानी सुनाते हैं। एक विद्यालय में दो विद्यार्थी मोहन और सोहन पढ़ाई करते थे। मोहन बहुत ही मेहनती था वह अच्छे से पढ़ाई करने के बाद भी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने में असमर्थ था, जबकि सोहन नकल करके पास होने व भाग्य में विश्वास रखने वाला विद्यार्थी था। मोहन और सोहन धीरे धीरे अच्छे दोस्त बन गए। मोहन भी मेहनत के स्थान पर भाग्य में विश्वास करने लगा, किंतु जब परीक्षा हुई तो मोहन सोहन के जैसे ही नकल नहीं कर पाया और वह फेल हो गया। जब उनके अध्यापक को इस बात का पता चला कि मोहन फेल हो गया, तब अध्यापक ने उन्हें समझाया कि क्या तुमने कभी बैंक के लॉकर का इस्तेमाल किया है? बैंक का लॉकर दो चाबियों की मदद से खुलता है। एक चाबी उपभोक्ता के पास होती है तथा दूसरी चाबी बैंक मैनेजर के पास होती है। ठीक इसी प्रकार हमारा जीवन भी दो चाबियों अर्थात भाग्य तथा कर्म की चाबी पर निर्भर करता है तथा बैंक मैनेजर की भूमिका ईश्वर अर्थात भगवान निभाते हैं। हमें अपने जीवन में अपने कर्म रूपी चाबी का इस्तेमाल करते रहना चाहिए। क्या पता कब ईश्वर अपनी भाग्य रूपी चाबी का इस्तेमाल करे और हम सफल हो जाए। वहीं दूसरी ओर हो सकता है परमात्मा अपनी भाग्य रूपी चाबी लगा रहा हो, पर हम अपनी कर्म रूपी चाबी का इस्तेमाल ही ना करें तो हमारी सफलता का ताला खुल ही नहीं सकेगा। गीता के अनुसार भाग्य भी कर्मों से ही बनता है, जो कि पिछले जन्मों का कर्म अर्थात संचित कर्म होता है। एक व्यक्ति अमीर घर में पैदा होता है, वहीं कोई गरीब घर में पैदा होता है। यह सब उसके पिछले जन्मों के कर्म के आधार पर ही तय होता है। भागवत गीता के अनुसार कर्म का फल तो मिलता ही है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि कर्म तथा भाग्य साथ साथ चलते हैं, एक के बिना दूसरा महत्वहीन है। इसलिए कर्म और भाग्य दोनों का ही जीवन में होना बहुत जरूरी है। तो आशा करता हूँ भागवत गीता के अनुसार कर्म बड़ा है या भाग्य पर आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया अपने मित्रों में इसे शेयर जरूर करें और वीडियो को लाइक करें तथा चैनल पर आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि भविष्य में भी आपको इसी प्रकार की वीडियो मिलती रहे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।